आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसे हम लोग अपने Investment Strategy को बनाएं, बेसिकली कैसे हम Stock चूज करें। तो मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो दिया है जिसमें मैंने technical analysis के छोटी मोटी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन एनालिसिस दिया है, उसके साथ Fundamental analysis के तरीके बताए हैं, काफ़ी डिटेल तरीका है, उसको चेकआउट करिएगा, लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, क्योंकि उसके बेसिस पे आप लॉन्ग टर्म Investment कर सकते हैं और प्रोबेबिलिटी है कि आप प्रॉफिट में ही रहें। हालांकि मैंने कोई कंपनी रिकमेंड नहीं किया, ना मैं कंपनी रिकमेंड करता हूँ, ना किसी you know उस ऐप को मैंने रिकमेंड किया है, हालांकि वो अच्छा था तो मैंने एक ऐप के थ्रू उसको समझाने की कोशिश की है। तो इस वीडियो में बताने वाला हूं कि हम Stock कैसे चूज करें। यहाँ भी कोई रिकमेंडेशन नहीं करूंगा, लेकिन आप अगर नॉलेजेबल हो जाएंगे, आप अगर इन्फॉर्म्ड हो जाएंगे, सो आपके डिसीजन इन्फॉर्म्ड डिसीजन होगा। तो पर्पज़ यही है कि इस वीडियो में आपको मैं ऐसा कुछ समझाऊं कि आप इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि Stock सिलेक्शन का हमारा तरीका क्या होना चाहिए। आप अपनी डेली मॉर्निंग रूटीन से लेके नाइट रूटीन तक अगर अपने आप को चेक करें तो आपको अपने आप पता चलने लगेगा कि आपका Stock सिलेक्शन क्या होना चाहिए। आप सोचो कि आप सोप कौन सा यूज़ करते हो, ज़्यादा सोप कौन सा चलता है इंडिया में, टूथब्रश कौन सा यूज़ करते हो, ज़्यादा टूथब्रश कौन सा चलता है आपका, आपके घर में या बाकी जगहों पे, किस टूथब्रश का बिल्कुल, टूथपेस्ट का बिल्कुल बोलबाला है, किस सोप का बोलबाला है। चार दस सोप कंपनियां उठा के देख लो, पता चलेगा आपको। कौन सा आप घर में ग्रॉसरी में कौन सा ज़्यादा यूज़ करते हो। माचिस, पूजा के लिए माचिस यूज़ करता हूँ तो मैं आईटीसी का यूज़ करता हूँ फॉर एग्जांपल। तो एक मैंने नाम ले लिया ऐसे, बट मेरा रिकमेंडेशन नहीं है, बट और कई सारे प्रोडक्ट हैं जो आपको देख के कंपनी अपने आप अच्छी लग जाएगी। नेस्ले हो गया, प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो गया, ये सारी चीज़ें अपने आप आपको देखेंगे अच्छी लगेंगे। पतंजलि की कई चीज़ें मैं यूज़ करता हूँ, हालांकि ये कोई रिकमेंडेशन है ही नहीं। फिर आप इस ऑफिस जा रहे हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, कौन सा ज़्यादा बैंकिंग में आगे जा रहा है, कौन सा बैंक आगे जा रहा है, कौन से बैंक से आप सेटिस्फाइड है। I am sure आप आठ दस बैंकिंग को एक्सप्लोर कर लेते हैं दस बीस साल के अपने प्रोफेशनल करियर में आते आते। तो कौन से बैंक से आप ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं, कौन सी कंपनी ज़्यादा ग्रोइंग कंपनी है, कौन सी कंपनी का मैनेजमेंट आपको बहुत तगड़ा लगता है, कहाँ पे आपको लगता है यार ये बंदे तो बड़े तगड़े हैं, बड़े ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। आप अगर टीवी देख रहे हैं तो टीवी में कौन सी कंपनी का आपने सेट टॉप बॉक्स लगा रखा है, टेलीफोन यूज़ कर रहे हैं तो कौन सी कंपनी का आप सिम यूज़ कर रहे हैं, आप अगर मेटल सरिया यूज़ कर रहे हैं तो कौन सी कंपनी का सरिया यूज़ कर रहे हैं, टिन सेट लगवा रहे हैं घरों पे तो कौन सी कंपनी का टिन सेट है, ये मेटल के लिए सिलेक्शन हो जाएगा। पेंट करवा रहे हैं तो कौन सा ज़्यादा पेंट कर रहे हैं, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है ये, वो पेंट के लिए हो जाएगा, केमिकल इंडस्ट्री में आ जाएगा। सीमेंट कौन सबसे ज़्यादा चलता है, सीमेंट एंड मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में आ जाएगा। कौन सा रियल एस्टेट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, वहाँ से आप रियल एस्टेट के बारे में सोच सकते हैं। कौन सा फार्मास्यूटिकल कंपनी बहुत ज़्यादा रिकमेंड होती है, बहुत ज़्यादा ग्रोइंग स्टेज में है, उसकी पाँच दस साल की जर्नी आपने देख ली, उसकी मार्केट कैप देख ली, उसके मेडिसिन देख ली, उसका मार्केट में बोलबाला देख लिया, तो ये फार्मा कंपनी का सिलेक्शन का प्रोसीजर हो सकता, आधार हो सकता है।
कौन सा आप एविएशन इंडस्ट्री में कौन सा ज़्यादा यूज़ करते हो, सर्विस इंडस्ट्री कौन सा ज़्यादा यूज़ करते हो, कौन सी ऐसी कंपनी है जिसका विदेशों में भी जाल फैला हुआ है, कौन सा आप फैब्रिक यूज़ करते हो, कौन सी कंपनी का फैब्रिक यूज़ करते हो, कौन सा ज़्यादा ब्रांडेड आपको लगता है। सिमिलरली कौन सी ज़्यादा गाड़ियाँ आपको अच्छी लगती हैं, कौन सी ज़्यादा गाड़ियाँ सबसे ज़्यादा बिकती हैं, ये मोटर वाली और इंडस्ट्री में आपको काम करेगी स्टॉक सिलेक्शन के लिए। तो यहाँ से काफ़ी हद तक आपके माइंड में आइडिया लग जाता है। होता क्या है कि हम लोग अक्सर कई बार अपने दोस्तों से जो थोड़े मोड़े स्टॉक्स ट्रेडिंग करते हैं उनसे कुछ कंपनीज का नाम जान लेते हैं और हमें लगता है अरे यार ये कंपनी तो बढ़िया होगी, बता रहा है, हालांकि आपने एक बार भी नहीं सुन रखा होगा, लेकिन आप ले लेते हैं और फंस जाते हैं। मैं कई बार ऐसे फंसा हूँ। कई बार लोग कहते हैं यार एक बार बंदे को गिरने दो अपने आप सीखेगा, लेकिन अगर इन्फॉर्म तरीके से जाओगे तो शायद कम गिरोगे। और गिर के सीखना सब लोग सीख सकते हैं, आप बेटर हो कम गिर के सीखो या ना गिर के सीखो। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसलिए दी जाती है जिससे आप बेटर कर पाओ। एंड I hope आप इससे हमारी इन दोनों दो तीन चार सीरीज जो मैंने निकाली हैं उनसे आपको हेल्प मिलेगा और आप बेटर परफॉर्म भी करोगे स्टॉक मार्केट में भी, अपनी लाइफ में तो कर ही रहे हैं आप। So thank you very much, bye bye, take care.